TRE3 का जो फाइनल Answer Key आया उसमें कुछ गलतियाँ होने की वजह से हजारों स्टूडेंट्स परेशान हैं और BPSC को इन अभ्यर्थियों की परेशानी को दूर करना चाहिए, BPSC को संवेदनशीलता दिखानी चाहिए। BPSC के चेयरमैन सर और परीक्षा नियंत्रक महोदय से आग्रह कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं कि 70वीं BPSC में Edit का एक मौका दीजिए, वो हर तरह का Edit कर सके।
70वीं BPSC एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते समय Edit के ऑप्शन न होने के कारण और BPSC TRE3 final year के रिजल्ट में कुछ गलतियों के कारण हजारों अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं। नमस्कार, मैं सची और आप देख रहे हैं The HD News. 70वीं BPSC एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते समय Edit के ऑप्शन न देने के कारण अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं। BPSC को अभ्यर्थियों की परेशानी को समझना चाहिए ताकि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय नाम, पता, फ़ोन नंबर आदि जैसे विकल्पों में बदलाव किया जा सके। इस पर क्या कुछ कहते हैं छात्र नेता Dilip Kumar, आइए सुनते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dilip Kumar. दोस्तों, 70वीं BPSC का फॉर्म भरने में Edit का ऑप्शन नहीं देने और BPSC TRE3 का जो फाइनल Answer Key आया उसमें कुछ गलतियाँ होने की वजह से हजारों स्टूडेंट्स परेशान हैं और BPSC को इन अभ्यर्थियों की परेशानी को दूर करना चाहिए, BPSC को संवेदनशीलता दिखानी चाहिए और 70वीं BPSC का जो फॉर्म भराया जा रहा है उसमें सभी चीज़ों को Edit करने का मौका BPSC को देना चाहिए, चाहे वो परमानेंट एड्रेस हो, नाम हो, डेट ऑफ बर्थ हो, पिता का नाम हो या किसी भी तरह का सर्टिफिकेट अपडेट करने से संबंधित हो, यानी कि सभी विकल्पों, सभी सूचनाओं को Edit करने का मौका BPSC को देना चाहिए। क्योंकि अगर आप OTR की व्यवस्था करते हैं तो एक बार अशुद्धि रह गई, एक बार गलती रह गई तो, तो हर परीक्षा के लिए गलती ही रह जाएगी। इसलिए सुधार का एक मौका मिलना चाहिए। हम BPSC के चेयरमैन सर और परीक्षा नियंत्रक महोदय से आग्रह कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं कि 70वीं BPSC में Edit का एक मौका दीजिए, वो हर तरह का Edit कर सके। जितनी भी सूचनाएँ आप मांग रहे हैं फॉर्म भरते समय, उन सभी सूचनाओं के लिए आप Edit का मौका दीजिए। किसी अभ्यर्थी को डेट ऑफ बर्थ में गलती हो गई, किसी को नाम, अपने नाम में ही गलती हो गई, एक स्पेलिंग, एक वर्ड एक्स्ट्रा लिखा गया या एक वर्ड छूट गया या एक वर्ड गलती लिखा गया, या किसी तरह का एनसीएल, किसी को EWS, किसी को और कोई सर्टिफिकेट अपलोड करना हो, सिक्सटी नाइन्थ में उन्होंने अपलोड किया तो उस समय के अनुसार अपलोड किया, अब उनका नया बन गया तो नया अपलोड करना चाहते हैं। परमानेंट एड्रेस किसी का पहले कुछ और था, अब मान लीजिए कहीं और वो परमानेंट निवास करने लगे तो वो अपना जो वर्तमान परमानेंट एड्रेस है वो देना चाहते हैं।
एनसीएल हो या ईडब्ल्यूएस हो, ईडब्ल्यूएस उस समय सिक्सटी नाइन्थ के समय बहुत लोगों ने जो फॉर्म भरा तो उस समय के अनुसार उन्होंने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगाया था, लेकिन अभी वो सत्तरवीं का फॉर्म भर रहे हैं तो अभी के अनुसार लगाना चाहते हैं। और इसी तरह का और भी जो सूचनाएँ हैं, जैसे दिव्यांगता से संबंधित है, और भी जो सूचनाएँ, हर सूचनाओं को, हर विकल्पों को Edit करने का एक मौका मिलना चाहिए। हजारों अभ्यर्थी परेशान हैं। बीपीएससी से हम ये आग्रह कर रहे हैं कि सत्तरवीं बीपीएससी फॉर्म भरने में आप सभी तरह की सूचनाओं को Edit करने का एक मौका जरूर दीजिए, ताकि अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके और हमेशा के लिए जो अशुद्धि हो गई है वो हमेशा के लिए न रहे, बल्कि हमेशा के लिए शुद्ध हो जाए, सही हो जाए जानकारी, ताकि आगे आप ओटीआर, इसी ओटीआर की जानकारी के आधार पे आगे कोई फॉर्म भरेंगे तो उसमें कोई गलती न रहे। इसलिए अभी ही सुधार हो जाए तो हमेशा के लिए सुधार हो जाएगा। इसलिए बीपीएससी से हम ये मांग कर रहे हैं कि सत्तरवीं बीपीएससी में सभी सूचनाओं को Edit करने का एक मौका अवश्य दीजिए, ताकि हजारों अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके। और साथ ही BPSC TRE3 का जो फाइनल Answer Key जारी हुआ उसमें कई आंसर गलत दिए गए हैं, कुछ क्वेश्चन डिलीट किए गए, कुछ के आंसर गलत दिए गए हैं। तो बीपीएससी से हम ये आग्रह कर रहे हैं कि अभ्यर्थियों द्वारा जो शिकायत की जा रही है उन शिकायतों पे आप ध्यान दीजिए और फाइनल Answer Key में सुधार कीजिए। गलत आंसर पे मूल्यांकन नहीं होना चाहिए, आंसर पहले सही हो उसके आधार पे मूल्यांकन हो। एक क्वेश्चन का आंसर भी अगर गलत दिया जाता है और उसके आधार पे अगर मूल्यांकन होता है, उसके आधार पर मेरिट लिस्ट जारी होता है, तो हजारों मेरिट वाले बाहर हो सकते हैं एक नंबर के चलते, एक क्वेश्चन के चलते, एक गलत आंसर के चलते। इसलिए हम बीपीएससी से आग्रह कर रहे हैं कि BPSC TRE3 के फाइनल Answer Key में जहां भी गलतियां हैं उसे सुधार किया जाए। इलेवन ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ का जीएस का एच सेट में चालीसवां नंबर क्वेश्चन यूपीआई से संबंधित है, उसमें बाकी के सेट में मॉरिशस आंसर दिया गया है, लेकिन एच सेट में इनमें से कोई नहीं आंसर दिया गया है। यानी कि एक ही एग्जाम में एक ही क्वेश्चन है और अलग-अलग सेट है, लेकिन क्वेश्चन एक ही है, तो बाकी के सेट में मॉरिशस आंसर और एच सेट में अलग आंसर दे दिया गया है, तो एच सेट वालों के साथ तो अन्याय हो जाएगा। तो इसलिए हम बीपीएससी से आग्रह कर रहे हैं कि आप इन चीजों को देखिए और जहां भी गलत आंसर हो गया है उस आंसर को सुधार कीजिए और अभ्यर्थियों के साथ न्याय कीजिए। गलत आंसर पे रिजल्ट जारी नहीं होना चाहिए। जब आप फाइनल Answer Key जारी किए उसमें भी अशुद्धि है, आप खुद उस क्वेश्चन का, आप खुद उस क्वेश्चन का अलग-अलग सेट में मॉरिशस आंसर मान रहे हैं और एच सेट में इनमें से कोई नहीं मान रहे हैं, तो आप तो खुद बता रहे हैं कि कोई तो गलती होगा, दोनों तो आंसर सही नहीं हो सकता जबकि क्वेश्चन एक ही है और दो एक ही क्वेश्चन का अलग-अलग आंसर कैसे हो सकता है। इसी तरह अन्य वर्गों में भी इस तरह की बातें हुई है कि कुछ आंसर गलत दिया गया है। तो BPSC से हम आग्रह कर रहे हैं कि BPSC TRE3 में जहां भी गलत आंसर दिया गया है उन सभी को सुधार किया जाए और सही आंसर पर कॉपी का मूल्यांकन हो, ओएमआर का मूल्यांकन हो और उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी हो, सही आंसर पर मेरिट लिस्ट जारी हो। और 70वीं BPSC में फॉर्म जो भराया जा रहा है उसमें Edit का एक मौका, सभी चीजों को, सभी सूचनाओं को, सभी विकल्पों को Edit करने का एक मौका जरूर दिया जाए ताकि अभ्यर्थियों के साथ न्याय हो सके।